नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं NBC24। Rajya Sabha चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज है, लेकिन राज्यसभा चुनाव के बाद एमएलसी का चुनाव होना है और RJD को तीन सीटें मिलने वाली हैं। और खबर ये है कि RJD उसमें से एक सीट भाकपा माले को दे सकती है, क्योंकि RJD इस बात को भलीभांति जानती है कि भाकपा माले RJD के लिए कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि भाकपा माले के बारे में कहा जाता है कि इसका ज़मीनी स्तर पर काफ़ी पकड़ मजबूत है, इनके कैडर काफ़ी ज़्यादा होते हैं। 2020 के विधानसभा चुनाव के दौरान जहां tejashwi yadav की सभाएं हो रही थी, उस वक्त भी भाकपा माले का झंडा जो है, लाल झंडा, वो काफ़ी संख्या में दिख रहा था। तो खबर यही है कि जो RJD को तीन सीट मिलने वाली है, उसमें से एक सीट जो है वो भाकपा माले को RJD देगी। हालांकि इस मसले पर जब भाकपा माले के नेता कुणाल से बात की गई तब उन्होंने कहा कि अभी हम लोगों ने मांग रखी नहीं है, लेकिन एक बैठक होने वाली है और उसमें हम लोग ये मांग कर सकते हैं। वहीं RJD के कहना है कि पार्लियामेंट्री जो बोर्ड की बैठक है उसने lalu yadav को अधिकृत कर दिया है कि चाहे वो राज्यसभा हो या विधान परिषद हो, फैसला अंतिम जो है वो lalu yadav को लेना है। तो इस बात की पूरी संभावना है कि भाकपा माले को एक सीट RJD अवश्य देगी, क्योंकि आपको बताते चलें कि 2020 के विधानसभा चुनाव में कहा जाता है कि अगर भाकपा माले को कुछ और सीटें दे दी जाती तब tejashwi yadav बिहार के मुख्यमंत्री बन गए होते, क्योंकि कांग्रेस को 75 सीटें दी गई, लेकिन मात्र जो है उन्नीस सीटों पर जो है कांग्रेस जीत दर्ज की थी, जबकि भाकपा माले को काफ़ी कम सीटें दी गई थी, उन्नीस सीटें लगभग दी गई थी, उसमें से 12 सीटों पर भाकपा माले ने जीत दर्ज किया था। तो lalu yadav इस बात को भली भांति जानते हैं कि भाकपा माले RJD के लिए कितना महत्वपूर्ण है। सबसे जो ज़्यादा अच्छी बात भाकपा माले के लिए है वो बात ये है कि भाकपा माले का कैडर ग्राउंड लेवल पे काफ़ी जो है वो ज़्यादा संख्या में है, मजबूत है, इसलिए lalu yadav भी कम से कम एक सीट पर तो भाकपा माले को ज़रूर भेजेंगे। बता दें कि जो एमएलसी का चुनाव हुआ था पिछले दिनों निकाय कोटे से, उसमें से सीपीएम सीपीआई को भागलपुर की सीट दी गई थी, बाकी तेईस सीटों पर RJD ने खुद चुनाव लड़ा था और एक सीट जो सीपीआई को भागल भागलपुर वाली दी गई थी वो सीपीआई ने जो है उसमें जीत को दर्ज नहीं कर पाई। लेकिन अब भाकपा माले जो वामदल का एक अलग दल है उसके उसको जो है एमएलसी जो RJD को तीन सीटें मिलने वाली है उसमें एक सीट उसे दी जा सकती है, क्योंकि इस वक्त जो भाकपा माले के बारह विधायक हैं। आपको बता दें कि सात सीटों पर चुनाव होना है, RJD को तीन सीटें मिली हैं, वहीं एनडीए को जो है चार सीटें मिली हैं और भाकपा माले को एक सीट दी जा सकती है। बता दें कि 2016 में पांच सीट पर निकाय कोटे से एमएलसी चुनाव भले ही भाक, भाकपा माले ने जो है लड़ा था, लेकिन इस बार पहली दफा होगा जब विधायक कोटे से भाकपा माले जो है वो चुनाव लड़ेगी और अगर RJD सपोर्ट करती है तो भाकपा माले का एक एमएलसी बनना तय है। हालांकि भाकपा माले की तरफ से कौन उम्मीदवार होगा, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। क्या वो किसी महिला को भेजेंगे, इसके बारे में कोई ठोस जानकारी नहीं है। लेकिन इस बात के कयास जो है वो जोरों से है कि भाकपा माले को RJD को जो तीन सीटें मिलने वाली है उसमें एक सीट भाकपा माले को RJD देगी और उसके पीछे साफ वजह है कि भाकपा माले का कैडर जो है वो काफ़ी मजबूत है ग्राउंड लेवल पर। और आ, ये भी कहा जाता है कि अगर कांग्रेस की जो सीटें सीटें दी गई थी पचहत्तर सीटें, अगर कुछ और सीटें भाकपा माले को दी जाती तो tejashwi yadav बिहार के मुख्यमंत्री होते। आप देखते रहें NBC24। बहुत बहुत धन्यवाद।